आज मैं बात करने वाला हूं दो महान यूट्यूबर के बारे में, Sandeep Maheshwari और Vivek Bindra. दोनों महान हैं, एक बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर। एक पैसे लेकर के काम करते हैं तो एक फ्री में काम करते हैं। एक शुरुआत करते हैं 2012 में, एक शुरुआत करते हैं 2015 में। लेकिन एक बात तो जान लेना और ये अच्छे से पहचान लेना कि गुरु गुरु ही होता है। आज जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर हैं इंडिया में, वो Sandeep Maheshwari से ही इंस्पायर हुए हैं, उनसे ही सीखा है और हम उनके साथ फाइट कर रहे हैं, हम उनसे ही लड़ रहे हैं। मतलब जो गुरु ने ज्ञान दिया है, हम उस ज्ञान को गुरु पर ही आजमा रहे हैं। और आपको पता होगा अच्छे से, हिस्ट्री में आप पढ़ के देख लेना कि जिसने अपने ही गुरु से अपने ही गुरु को दबाना चाहे, अपने गुरु को ही नीचा दिखाना चाहे, वो खुद मिट गया है, खुद नष्ट हो गया, बर्बाद हो गया है। Vivek Bindra उनको गुरु तो नहीं मानते, लेकिन मुझे इतना पता है कि सीखा उनसे ही है। जब Sandeep Maheshwari ने मीट के नाम से अपने प्रोग्राम से चलाए थे, वहां पर बहुत सारे लोग आए, Vivek Bindra भी आए, सारे मोटिवे-, मोटिवेशनल स्पीकर आए, बहुत सारे यूट्यूबर आए। वही चीज कॉपी करी Vivek Bindra ने। Sandeep Maheshwari ने बताया था कि उनको एक पर्सन जो 100 करोड़ रुपए देने वाले थे कि अगर वो उनके लिए काम करें तो उनको 100 करोड़ रुपए देंगे, और उन्होंने प्लान भी बताया था कि किस तरह से उनको काम करना पड़ेगा, क्या-क्या काम करना पड़ा। सेम टू सेम कॉपी किया Vivek Bindra ने। Sandeep Maheshwari कोई भी आइडिया देते हैं वो कॉपी करते हैं और अप्लाई करते हैं अपनी कंपनी में। तो महान गुरु कौन हुआ, डॉक्टर Vivek Bindra या फिर Sandeep Maheshwari? Sandeep Maheshwari ने ओपन चैलेंज कर दिया है, बता दिया है कि तुम्हें जो कुछ करना है कर लो। इतनी बात सिर्फ एक इंसान कह सकता है जो ईमानदार होगा, कोई मिलावट नहीं होगी। लेकिन जिसके अंदर मिलावट होगी वो चिल्लाएगा, भौंकेगा, कहेगा देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूं। कुछ नहीं कर पाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे, आग से खेलोगे तो जल जाओगे। Sandeep Maheshwari अपना हर सेशन फ्री क्यों करते हैं? क्योंकि उनको पता है कि मिडिल फैमिली के जितने लोग हैं वो बड़े-बड़े डिप्लोमा नहीं कर सकते, इसलिए वो कोशिश करते हैं, वो समझाते हैं उनको कि सेल्फ डिपेंड कैसे होना है, कैसे अपने आप को अपडेट करना है, कैसे लोगों से बचना है, बहुत सारी चीज़ बताते हैं। मैं भी उनसे इंस्पायर हूँ, मैंने भी उनसे बहुत कुछ सीखा है और मैंने ही नहीं, इंडिया का हर एक इंसान उनसे सीख रहा है, चाहे वो कहे या ना कहे। किसी में हिम्मत नहीं होती ये बताने की कि मैंने उनसे सीखा है। मैं कहता हूँ हमने सीखा है और उन्होंने समझाया है हर एक इंसान को बहुत अच्छे से। सब फॉलो करते हैं लेकिन बताता कोई नहीं है। Vivek Bindra भी करते हैं, वो हर एक प्लान उनका कॉपी करते हैं। और एक बात आपको पता होगा कि जो कॉपी होता है ना, वो कॉपी ही होता है, लेकिन जो ओरिजिनल होता है वो ओरिजिनल ही होता है। वैल्यू हमेशा ओरिजिनल की होती है, ना कि कॉपी की होती है। आज राज खुल गया, आज संदीप सर ने बिल्कुल खुलासा कर दिया कि तुम क्या हो और तुम क्या कर रहे हो। भारत को बर्बाद करने में लगे हो, हर एक गरीब बच्चे को तुम और गरीब बनाने में लगे हो, क्योंकि तुम अपना आईवीसी बेचते हो, तुम अपने प्लान को बेचते हो और वो खरीदता है। खरीदता इसलिए है क्योंकि उसके अंदर सपने होते हैं, उसके अंदर जुनून होता है कि मैं अब कुछ कर जाऊंगा। वो इस उम्मीद से आता है कि मैं अपने और अपने परिवार के सपने पूरे करूंगा। लेकिन जब वो ये खरीद लेता है, आपके यहाँ से आईवीसी खरीद लेता है, आपके प्लान्स खरीद लेता है, उसके बाद में उसे पता चलता है कि ना तो लर्निंग मिल रही है ना तो अर्निंग हो रही है, दोनों ही सही गए। और जो पैसा उसने बाहर से उठाया था, कर्जा लिया था, वो पैसा चुकाते चुकाते बहुत समय निकल जाता है और इसलिए बहुत सारे लोग सुसाइड कर लेते हैं। इंडिया को बर्बाद करने में तुम्हारा सबसे बड़ा हक है डॉक्टर Vivek Bindra. आप डॉक्टर लगाते हो, एमबीए की, यानी फर्जी एमबीए लेके बैठे हो। संदीप सर ने सब कुछ क्लियर कर दिया है, समझ में नहीं आता फिर भी। या तो आप सबके पैसे लौटा दो और फिर अपना जो भी कर रहे हो वो करो, नो प्रॉब्लम। बीच में टांग क्यों अड़ा रहे हो? संदीप सर महान थे, महान हैं और महान रहेंगे। डॉक्टर Vivek Bindra बार बार धमकी में बोलते हैं कि देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूं, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। एक तरफ है सौ लोग, एक तरफ है दस लोग, क्या कर पाओगे? तुम्हारे पास पैसा है, पैसा उनके भी पास है, लेकिन उनके पास एक चीज और है और वो है जनता, ऑडियंस, लोग। हर एक इंसान उनके साथ खड़ा है। उन्होंने जब से बोला है, हजारों वीडियो, हजारों वीडियो बन चुके हैं तुम्हारे ऊपर, उनके ऊपर किसी ने भी वीडियो नहीं बनाया हो तो बताओ, दिखाओ।
देखो, जो हीरा होता है ना, उसे कहीं भी रख दो, अंधेरे में भी रख दोगे फिर भी चमक देगा। और लेकिन अगर तुम कांच को तुम उजाले में रख दोगे ना, तो वो गर्म हो जाएगा, वो पता चल जाएगा कि ये हीरा नहीं है, ये कांच है। कब तक वो कांच अपने आप को छुपाएगा, कब तक सहेगा धूप? एक ना एक दिन तो उसे गर्म होना ही है, और जिस दिन गर्म होगा पता चल जाएगा ये हीरा नहीं है, ये कांच है। लोगों को अब समझ में आ गया है कि आप ओरिजिनल नहीं हो, आप डुप्लीकेट हो। आप उनसे कंपेयर करते हो, Sandeep Maheshwari से आप कंपेयर करते हो, उनकी वैल्यू क्या है आपको पता है। आपके पास टीम है, आपके पास बहुत सारे लोग हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं, तुम उनके कंटेंट को सिर्फ कॉपी करते हो और यहाँ वीडियो में पेस्ट कर देते हो। कंटेंट क्रिएट करने वाले तुम्हारे लोग हैं, वो कंटेंट को क्रिएट करते हैं और तुम वहां पे पेस्ट कर देते हो, बता देते हो। लेकिन Sandeep Maheshwari ऐसा नहीं करते, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी जो टीम है ना, वो, वो है कि वो एडिटिंग करते हैं और वो सिर्फ और सिर्फ शूट करते हैं। उनका जो भी कंटेंट है वो खुद का है, वो किसी से कंटेंट नहीं बनवाते, लेकिन तुम कंटेंट बनवाते हो। तो ओरिजिनल की पावर क्या होती है वो तुम्हें अच्छे से पता है, डुप्लीकेट की वैल्यू क्या होती है वो तुम्हें पता है। इसलिए मत पंगा लो उनसे, और जितने भी लोगों का पैसा है रिफंड करो और ये चीजें बंद करो जो तुम कर रहे हो, वरना वही होगा जो बहुत सारे लोगों के साथ हुआ, मतलब कि देश छोड़ के भागना पड़ेगा।